लोकसभा चुनाव को लेकर तैयारी शुरू हो गई है और जेडीयू के वरिष्ठ नेता हैं, मंत्री हैं विजय चौधरी। उन्होंने कहा है कि जो चुनाव परिणाम आएंगे उसके बाद हम प्रधानमंत्री के चेहरे पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ Congress के वरिष्ठ नेता हैं और विधान पार्षद हैं समीर कुमार सिंह सर। सर, जो विजय चौधरी जी हैं वो कह रहे हैं कि जब चुनाव परिणाम आ जाएगा उसके बाद जो चेहरे को लेकर जो कन्फ्यूज़न है वो कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा जब परिणाम आएगा उसके बाद। क्या आप कहेंगे?
नहीं, चौधरी जी के विचार से हम भी सहमत हैं और यही इंडिया गठबंधन के नेताओं की आम राय है कि अभी इस मसले पर कोई चर्चा हमको नहीं करनी है।
जी। हम्म।
अभी जो हमारा लक्ष्य है भारतीय जनता पार्टी को परास्त करना, तो उसके लिए हम लोगों को सब मिलकर के काम करना है। 2024 में हर हाल में चुनाव जीतना है, एक वातावरण बनाना है, रैली करना है, प्रदर्शन करना है संयुक्त रूप से। तो ये बात हुई है और इस पर कहीं कोई ये नहीं है। अब ये अलग-अलग दल के नेता अगर अपने नेता के बारे में कुछ मांग करते हैं, चर्चा करते हैं, तो वो तो स्वतंत्र है वर्कर, उन पर कोई रोक नहीं हो सकता है। कोई कांग्रेसी अपने नेता के बारे में मांग करते हैं, कोई जदयू अपने नेता के बारे में कोई मांग करते हैं, तो कार्यकर्ताओं पर बहुत ज़्यादा लगाम नहीं लगाया जा सकता है। लेकिन राष्ट्रीय स्तर पर जो इंडिया गठबंधन के नेता हैं वो इस मामले में एकमत हैं कि अभी प्रधानमंत्री पद की उम्मीदवारी की कोई चर्चा नहीं की जाए। अभी हम लोग संगठित होकर के भारतीय जनता पार्टी को परास्त करने की रणनीति बनावें।
क्या क्या होगा, क्या होगा? संयुक्त रूप से चुनाव प्रचार होगा, रैलियां होंगी, पटना में भी रैली होंगी, जो चर्चा हो रही है कि पटना गांधी मैदान।
पटना में भी इंडिया गठबंधन की संयुक्त रैली होगी, बड़ी रैली होगी और उसका व्यापक असर Bihar के मतदाताओं पर पड़ेगा। ऐसे भी इंडिया गठबंधन के पक्ष में Bihar का समीकरण स्पष्ट रूप से दिखलाई पड़ रहा है। यहाँ अधिक संख्या में हम लोग जीतेंगे, इसकी पूरी संभावना है।
कब रैली कब होगी, कुछ तारीख का कोई जानकारी?
अभी तारीख तय नहीं हुआ है, लेकिन इस पर मंथन चल रहा है और जल्दी ही तारीख की घोषणा कर दी जाएगी। अभी इंडिया गठबंधन के नेताओं के बीच में मुख्य रूप से सीटों के तालमेल पर चर्चा हो रही है और ये अंदर से चर्चा शुरू भी हो गई है और इसका भी परिणाम जल्दी ही आपको सामने नजर आएगा।
आपको लगता है कि जो नए प्रभारी Congress के बने हैं Bihar के मोहन प्रकाश प्रकाश जी, आ, उनके नेतृत्व में जो मामला है, जो पेचीदा मामला है, उसको सुलझाने का काम जो है वो जल्द से जल्द कर लिया जाएगा?
मोहन प्रकाश जी छात्र जीवन से ही जुझारू और संघर्षशील नेता रहे हैं, बीएचयू के प्रेसिडेंट भी रहे हैं, तो इनको लंबा अनुभव है समाज सेवा का, राजनीति का, और Congress में भी काफ़ी समय से ये हैं, महासचिव पहले भी रह चुके हैं, महाराष्ट्र जैसे महत्वपूर्ण राज्य के प्रभारी भी रहे हैं, तो ये एक सफल राजनेता हैं और अभी कठिन परिस्थिति में Bihar का प्रभारी इसलिए बनाया गया है कि वो सामंजस्य स्थापित करने के बहुत माहिर लोगों में से हैं। हमको लगता है कि राजद जदयू <clears throat> के लोगों से ये सामंजस्य बैठा करके एक प्रतिष्ठाजनक सीट लेने में कामयाब रहेंगे।
जेडीयू की जो उनतीस को बैठक होनी है उसको लेकर लगातार कई तरह की चर्चा है, आपको क्या लगता है, क्या अच्छा जानकारी मिल रही है जो जेडीयू की बैठक है इसमें?
अब जदयू की बैठक है तो जदयू की बैठक में भी मंथन होगा और आपसी जो संगठन है जदयू का उसको कैसे मजबूत किया जाए उस पर वो लोग विचार करेंगे। तो वो तो उनका आंतरिक मामला है, इसलिए उस पर हम लोग कोई टिप्पणी नहीं कर सकते हैं। लेकिन फिर भी जदयू की बैठक सफल हो और उसमें संगठन मजबूत हो, यही मेरी शुभकामना है। चूँकि हमारे गठबंधन के वो साथी हैं, वो जितना मजबूत होंगे हम सभी मजबूत होंगे।
बिल्कुल, देखिए इंडिया गठबंधन की रैली पटना में भी होगी, पटना के गांधी मैदान में होगी, उसकी रणनीति भी बन रही है और Congress के जो नए प्रभारी बने हैं मोहन प्रकाश जी, उनके ऊपर काफ़ी जिम्मेवारी है, कैसे सीटों का तालमेल बैठा है, कैसे पुराने और नए कांग्रेसियों को एक साथ लेकर मजबूती के साथ लोकसभा चुनाव में काम करे, ये भी एक बड़ी जिम्मेवारी है और इसको लेकर लगातार चर्चाएं भी हो रही है और देखना भी यह होगा कि आने वाले लोकसभा चुनाव के जो परिणाम आते हैं वो किनके पक्ष में आते हैं। कैमरामैन लाला के साथ अनिश कुमार, kashish news, पटना।